श्री श्रीवाया नमास सुर्थ श्री श्रीवाया नमास सुर्थ 33 करोड दीवी देहता में सबसे सुन्दर जोड़ी थी संकरोपारवती कि सही यह की घलत है कभी नी जगड़ते इसलिए प्रत्वी पर ना तो लच्छमी जी के ब्रत है ना ब्रमानी के ब्रत है ना इंद्रानी के ब्रत है अगर पूरी प्रत्वी पर सबसे आदा ब्रत किसके है माता पारवती का तीच का ब्रत किसका पारवती का चतूर्थी का ब्रत किसका पारवती का चोट का ब्रत किसका पार्वती का छट का ब्रत किसका पार्वती का जितने ब्रते सम्माता पार्वती गणेजी मैया को परसंद करने के लिए अश्टु रूप में धारण करते हैं आट रूप मगवान गणे जिन धारण का एक मयूरेश्वर गणेश दूसरा सिध्य विनायक तीसरा बल्लालेश्वर फिर workout विनायक फिर चिंतामनी फिर गिर्जा अत्मच फिर भगवान गणेश विकनेश्वर अश्ट विनायक फिर महागनप्ति ऐसे गणेश जी के अश्ट नाम हुआ है उसमें तिजोरी के अंदर जो गणेश की प्रतीमा रखी जाती है किस नाम से रखी जाती है तो तिजोरी में हम जो गणेश की प्रतीमा रखते हैं वो वरद विनायक के नाम से रखते हैं कौनसा गणेश वरद वरद विनायक के नाम से तिजोरी में गणेश रखते हैं और वरद विनायक के नाम से गणेशी तिजोरी में रखते हैं आपको कता में कहा था घर में सीधी सुन्ड का गणेश और वेपार वेशाय आफिस में उल्टी सुन्ड का गणेश होना चाहिए बरत विनायक को तिजोरी में जब मकान का ग्रह प्रवेश होता है तो गणेजी की पूजन जो दरवाजे पर करी जाती है उसे सिध्धी विनायक गणेश करते हैं कौनसा गणेश सिध्धी विनायक जब हम घर में शुब कारे हो बंदरवाल लगाएं कोई दरवाजे पर नाम से रांगोली डालना चाहिए तो घर में लच्छमी बढ़ती है सिध्धा बढ़ती है याद रखिए कभी भी गणेशी को मिट्टी के गणेशी लाते हो भादो महीने में तो विसर्जन करो तो विसर्जन के समय पर दो बिंदी एक कंकू की एक खल्दी की दिवाल पर ज लगाते हैं तो गणेशी अपनी रिद्धी सिध्धी को साथ में लेकर चले जाते हैं पती के साथ पत्नी बापिस चली जाती है जब हम बिंदी लगाते हैं तो उसका मतलब होता है कि हमारे घर की बहु हमारे घर में रहे बेटा भले ब्रमन के लिए जाए तो गणेशी जात कितनी दुर्वा गणेजी को समर्पित करी जाती है मात्र पांच कितनी आज के जमाने में लोग गठा बना कर चड़ा दें वो अपनी जगा पर पांच दुर्वा पंचम इंद्रियों को वश्मे करने के लिए और भगवान के पांच जो सुरूप हैं उनको अपने भीतर उतार करने के लिए पंच दुर्वा और दुर्वा में भी तीन गाट जब दुर्वा समर्पित करी जाती है तो उसमें नीचे दुर्वा की डंडी पर गाठ रहती है तीन छोटी-छोटी गाठे होना चाहिए चतुर्थी का जो वरत करने वाली होती है जो चतुर्थी का पूजन करने वाली होती है उनके भीतर का एक बाव होता है कि जैसे ही साम का समय आये चंदर देव का पूजन करें चंदर जब प्रगट हो जाए कलश भर लिया उसके नीचे आखा दाना रख दिया चावाल गेउ जो भी आप रखते हो पूजन के लिए ओपर पात्रादिक रख दिया जलाश है फिर अपने गीका दिया लगा कर पूजन भी कर लिए तो जो चतूर्थी का पूजन करने वाली होती है जो चतूर्थी का नियम दारन करने वाली होती है बड़ी-बड़ी चतूर्थियां करती है या उसका नियमदारण करती है तो चतूर्थी का जो पूजन करती है वो किस चीज के लिए होता है केवल संतान पुत्र परिवार हमारा कुटुम हम जिस कुल में है हमारा कुल बेभव की और बड़े संपदा की और बड़े और उसकी आयू बड़े बहुत ध्यान दीजिए गारा चतूर्थी की पूजन में जो आप आखा दाना रखते हो गेंबगरा कुझ भी जो रखते हो उसकी बड़ी महत्वता होती है यहां तक कहा गया है चतूर्थी की कथा तो आप लोग पढ़ते होगे जो लोग पढ़ते हों उनको मालूम होगा चतूर्थी की कथा में लिखा है चोथ माटा के बरत में बढ़नन किया गया है कि वो आखा दाना जो रखा जाता है मान लो कोई जरूरी काम होता है तभी आखा दाना को रखा जाता है समाल के रखते हैं कि हम इस काम के लिए जा रहे हैं और हमारा ये कारिस सफल होना चाहिए तो जिसने चतूर्थी का अबरत करा है जिसने चंदरदेव का पूजन करा चतूर्थी का अबरत करा वो गनेजी से विंती करके वहां से दो-चार आखा दाना उठा ले और जो व्यक्ति का काम अटक रहा है अपने ही घर का पर दूसरे कुल को नहीं देना अपने ही कुल के अंतर के जो काम अटक रहा है उसकी जेब में उसके अन्मों में उस चीज को रख दिया जाए तो चतूर्थी जो अगली आती है जैसे आप महीने की करते हो तो महीने की और आप जैसे करते हो कि चार अलग बड़ी-बड़ी चतूर्थी करते हो तो उसकी अनुसार आपका कारे सिद्ध होता ही है उस आखे दाने का इतना महत होता है क्योंकि चतूर्थी का ब्रत करने वाली माता जब ब्रत करती है तो स्वयम चतूर्थी की कथा में लिखा हुआ है कि पारवती जी गणे जी से चतूर्थी की कथा बचवाती है यह वार बाचने वाले गणएजी तेश्रार्वश्राबी निवेदान करके बिनाय करके उसको प्राथ्टिए जुटने आस्था चैनर पर कता सुनुरहे हो जितने फेस्बुक और यूटूब पर सुनुरहे हो और जितने इस फिरीस घड़ की पावाण धरा परवेड़ पर सुनुरहे हो बहुत समझानी से सुनना एक फोटा सा कपूर का तुकड़ा जब आर्थी में जलाया जाता है तो ये कपूर क्यों जलाते हैं? इस कपूर का महत्व क्या है? इस कपूर का कारण क्या है? ये कपूर है कौन जिसको आर्थी में जलाने के? क्या जरूवत इसको यक्षाना में जलाने के? क्या जरूवत है इस कपूल को पूजन में चलते हैं। भीक पूजन में ग़र में, एक कपूर का कट्णा आर्पी के बाद में जब समर्पित करेगा तो उसको अश्मेग यग्य का पुण प्रत करेगा। अश्मेक यक्यके पुन्न को पाने के लिए कपूर का तुपड़ा आज भी आरती में जलाएगा, एक कपूर का तुपड़ा हाँ, सुका का, इसी लिए हमारे साथ करता है हमाराज, जब आपको घर में अगर ऐसा लगने लगे कि पंदरा दिन से बहुत बेचेनी हैं, बहुत को तकलीब लग रही है, कोई ना कोई बिमार पढ़ रहा है, कुछ ना कोई तकलीब लग रही है, तो एक पीपल का पत्ता ले लो, उसके उपर कपूर का तुपड़ा ले लो, तारे घर में घुमाकर उसको दरवाजे के बीच मत्य में जला कर दिए, थोड़ी सी जज़े ल अधर मकान में अनर्जी बाफिस दरवाजे, उस भावन में अनर्जी बाफिस दरवाजे, वीस से पत्चीस मिनिट के अंतर इनर्जी बाफिस लग रहा है, यहां नेगेटि वह तो उसको पॉजिटिव बनने जासा, रात को बारा गजे संकर जी के मंदर में शिवलिंग पर चड़ी हुई बेल पत्री को उठाकर संकर मंदर का शिखर देखकर चवा चवा कर खाली जिए, आपके पाउं के गोटने बदलने की जरुवत नहीं पड़ेगी, ऑपरेशन की जरुवत नहीं पड़ेगी, अपरेशन की जरुवत रहते हैं, तो हमने का अब यह तुमारे ऊ चड़ेगी, तो हमने का के वह एक समय होता है, एक टाइम होता है, एक पल होता है, एक गड़ी होती है, कि गणे जी महराज हमारे घर में आ गए, गणे जी की सबसे पहली जो आरती हो, उस आरती के समय पर अगर धूप बत्ती जलाई जाए, या गोबरी को जलाकर उसमें गूगल छोडने के बाद गणे जी का नाम दुरुमबन कह दिया जाए, तो गणे जी को तुमारे घर की पूजा सुईकार करना पड़ती है, बस वो समय हम जान, हम तो बस उतना जानते हैं कि श्युमा पुराण में लिखा, और मुदगल पुराण में लिखा, गणे पुरा को विश्वास के साथ जरूर करें, और कमेंट में इसरी सिवाय नमस्तु भी हम जरूर लिखें, थैंक्स पर वचिंग